Hello everyone, welcome to our YouTube channel Everyday Life आज हम फिर हासीने आपके सामने लेकर एक नए इंटरस्टिंग इंफरमेशन आज की हमारे इंफरमेशन है काजू के टाइप्स के बारे में, काजू के नंबर के बारे में और काजू की गुणवक्ता के बारे में तो चलिए स्टार्ट करते हैं काजू के बारे में वीडियो कंटीनिव करने से पहले मैं आपको एक इंटरस्टिंग फैक्ट बता दूँ काजू जिसका बुटानिकल नेम अनकार्दियम ऑक्सिडेंटल है वो आम की फैमिली यानि की मैंगो के परिवार का ही एक सदस्य है सबसे पहले बता दें आपको की काजू जो है उसका जो नमबरिंग और उसका टाइप काजू प्रमोशन बोर्ड यानि केश्यो प्रमोशन बोर्ड ऑफ इंडिया करता है काजू प्रमोशन बोर्ड ने काजू को six category में डिवाइड करके रखा है और mostly retail market में जो भी काजू मिलते हैं वो आपको W या फिर B नाम से माक किये वे होते हैं B और W, B का मतलब है broken और broken अकसर domestic market में कम प्योग में लाए जाते हैं इनका उप्योग बेकरी और confection industry में होता है और W का मतलब है whole और W को mostly retail यानि की domestic market में consume किया जाता है तो आज हमारे पास यहाँ पर तीन variety of cashew यानि की काजू है तो सबसे पहले हम start करते हैं W 180 से जो W का मतलब काजू में whole है यानि की ये whole काजू है यानि की पूरा काजू है और 180 का मतलब है इसमें per pound of काजू में आपको जो काजू की अगर जैसे आप ये काजू का दाना है इसको गिनेंगे तो वो 180 numbers होगी ये domestic market में सबसे महगा variety of काजू है और इसको king of cashew भी कहा जाता है दूसरा काजू है W 220 का मतलब है whole अगेन ये पूरा काजू है ये रेखिए ये पूरा काजू है और इसमें एक pound में तकरिबन ये जो काजू दाना है वो 220 numbers होगे ये domestic market में premium product माना जाता है और इसे jumbo nurse भी कहा जाता है और ये तीसरा काजू है W 320 अब तक तो आप समझ गए होंगे कि W का मतलब whole है और 320 का मतलब है इसमें 1 pound में तकरिबन 320 number इस तरह के काजू दाने होंगे एक pound में लगभग 450 ग्राम होते हैं तो यानि कि हमने यहां बात की है कि एक pound में यानि कि 450 ग्राम में कितने number काजू होंगे तो यह देखिए यह आपके सामने तीनो वराइटी ओफ काजू है आप खुद ही समझ जाएंगे इनके size में क्या difference है बेसिकली जो काजू की quality होती है वो इसके shape पे और इसके लंबाई पे मरला कितना बड़ा है उस पे depend करती है तो आप जैसे यह देख रहे हैं यह W180 है यह सबसे बड़ा है और सबसे premium product है और यह domestic market में काफी महिंगा मिलता है और यह दूसरा हमारा है W220 यह इस W180 से थोड़ा छोटा है और यह भी काफी premium product है इसे jumbo nut भी कहा जाता है और इसका जो price है अपना king of casio से थोड़ा कम होता है और यह हमारा तीसरा है W320 यह domestic market में सबसे ज़्यादा popular है और सबसे ज़्यादा बिखता है और इसका price W320 का price अपना king of casio से काफी कम होता है यह तीनो type of काजू हमारे domestic market में available है इससे काजू के taste यह गुण में कोई फरक नहीं पड़ता size चोटा बड़े होने से हाँ लेकिन आप यह ज़रूर महसूस करेंगे अगर आपका काजू different location का है तो location के वज़े से taste में हलका फुलका फरक होता है लेकिन यह तीनो ही काजू एकदम pure form of the काजू ही है और आप इसको बड़ी आसानी से अपनी life में add कर सकते हैं I hope काजू के मेरी information आपकी every life में useful रहेगी Thanks for watching